अस्सलाम वालेकुम, हाय दोस्तों, मैं हूं sajida। आज हम nenua ki sabzi बनाएंगे। आज हम कुछ ख़ास तरीके की सब्ज़ी बनाएंगे। कभी-कभी बच्चे सब्ज़ी खाना पसंद नहीं करते हैं, हरी सब्ज़ी देख के तो ऐसे गायब हो जाते हैं जैसे कि भूत देख लिया हो। तो इस तरह से आज हम उन्हें बनाकर खिलाएंगे तो वो खुशी-खुशी से खा लेंगे। तो इस तरीके से आपको ख़ास टिप के साथ मैं बताऊंगी। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं वीडियो। यहाँ पर मैंने कढ़ाई गरम कर लिया है जिसमें मैं ऑयल ऐड कर लेती हूँ। ऑयल को गरम होते ही कुछ कड़ी पत्ते ऐड कर लूँगी। साथ ही मैं ओनियन भी ऐड कर रही हूँ। अब इन्हें मिक्स करना है। अब मुझे ऑनियन और कड़ी पत्ते को अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसका कलर थोड़ा सी चेंज हो जाए। उसके बाद मैं यहाँ पे आपसे एक ज़रूरी Tips बताना चाहती हूँ। बच्चे हरी सब्जी इसलिए नहीं खाते हैं क्योंकि वो आप हरी मिर्च उसमें ऐड करते हो तो उसकी वजह से अचानक से बच्चों के मुंह में आती है, जो बहुत ही ज़्यादा तीखा लगता है अचानक से। अगर आप इस तरह से बनाएंगे रेड चिली को, ये फ्रेश चिली है जो मैंने ऐड किया हुआ है, इससे बच्चों को इजीली रिमूव करने में हेल्प हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने गार्लिक का पेस्ट ऐड कर लिया है। इन सबको अच्छे से भून लेते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे टमाटर भी ऐड कर लूँगी। ये देखिए भुन चुका है, अब मैं ऐड कर लेती हूँ। इसमें मैं अब नमक ऐड करूँगी। यहाँ पर हमें कोई भी सूखे मसाले या कुछ और की ज़रूरत नहीं है। आप इसी तरह से एक बार ज़रूर बनाइए, आप खुद याद करोगे इतना अच्छा टेस्ट होगा इस सब्जी का। अब इस सबको अच्छे से भूनना है ताकि टमाटर वगैरह सब गल जाए। लगातार चलाते हुए इसे भून लेना है। तो चलिए मैं इसे भून लेती हूँ फटाफट से। ये देखिए मसाला अच्छे से भून चुका है। अब मैं इसमें नेनुआ जो मैंने काट के रखा था वो ऐड कर लेती हूँ। इसे भी अच्छे से मिक्स करना है ताकि सारे नमक मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए और हमारी सब्जी अच्छी बने, सारा फ्लेवर एक दूसरे में अच्छे से मिल जाए। तो चलिए मैं इसे भून लेती हूँ।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गई है। अब मैं इसे ढक के पकाऊंगी 10 मिनट तक के। ये देखिए, एक बार मैंने इसे चला लिया था। अब मैं इसमें फ्रेश कोरिएंडर ऐड करूँगी, इससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और एक अच्छी सी फ्रेशनेस मिलेगी। तो चलिए मैं इसे गर्मा-गर्म सर्व करके दिखा देती हूँ, क्योंकि ये रेडी हो चुका है। यहाँ पर मैंने गर्मा-गर्म सब्जी को सर्व कर लिया है। अब आप इसे बच्चों को बहुत ही इजीली खिला सकते हो। अगर ये मिर्च आए तो बच्चे इजीली रिमूव कर सकते हैं, उन्हें कोई भी तीखा नहीं लगेगा। अगर बच्चे कम तीखा खाते हैं तो आप कम यूज़ कीजिए, वो खुशी-खुशी से खा लेंगे। ये बहुत ही मज़े की सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है दोस्तों। तो अगर आपके घर में भी आपके बच्चों के साथ सेम प्रॉब्लम होती है कि उन्हें तीखा लगता है, ये सब्ज़ी खाना नहीं पसंद करते हैं, तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। और कैसा लगा आपको ये टिप्स, तो मुझे बिल्कुल बताना मत भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि मैं इसी तरह से रेसिपी लाती रहती हूँ। तो आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो इंशाल्लाह मैं फिर से मिलूँगी अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर।